राजनीति एक ऐसा गहरा कुआँ है जिसमें कोई डुबकी भी लगा ले तो अनंत तक जाता जाएगा पर किनारा नहीं पाएगा। एक ऐसा कुआँ जो गंतव्य विहीन है, एक ऐसा कुआँ जो प्रपंचों से भरा पड़ा है, एक ऐसा क्षेत्र जहाँ मानवता कम, हैवानियत ज़्यादा दिखाई देती है। हैवानियत इसलिए क्योंकि यहाँ हर घटना को अलग चश्मे से देखा जाता है। यदि वो वोट बैंक को सूट करती है तो राजनेता उस घटना के घटित स्थान पर जाकर नाक तक रगड़ लेते हैं और अगर वोट बैंक नहीं है तो झक मारने की भी जहमत नहीं उठाते। हालिया Lakhimpur खीरी का मामला इस बात का प्रत्यक्ष उदाहरण है, जहाँ दो नाबालिग बेटियों के साथ दरिंदगी को अंजाम दिया गया और बाद में उन्हें मारकर उनकी लाश को पेड़ पर लटका दिया गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज़ मीडिया पोर्टल। मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊँगा कि कैसे दरिंदगी को अंजाम देने वाले बलात्कारियों के रूप में मुस्लिम लड़कों का नाम सामने आने के बाद लिब्रांडुओं, राजनेताओं, विश्लेषकों और यहाँ तक कि रणनीतिकारों के कुनबे में ऐसा मातम छाया है कि उनके मुँह से आवाज़ ही नहीं निकल रही। हम आगे बढ़ेंगे, उससे पूर्व यदि आपको हमारे विचार पसंद आते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करें। यदि आप हमें फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। दरअसल यूपी के Lakhimpur खीरी ज़िले के निघासन इलाके के एक गाँव के बाहर 14 और 17 वर्ष की दो दलित लड़कियों के पेड़ से लटके पाए जाने के एक दिन बाद पुलिस ने गुरुवार को अपराध में शामिल सभी छह आरोपियों को गिरफ़्तार कर लिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मौत की वजह रेप और गला घोटने की बताई गई है। इस घटना के बाद एक बार फिर से सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर क्यों ये तत्व अब भी नहीं मान रहे हैं। लेकिन उससे ज़्यादा चर्चा इस बात की है कि जो लिबरल कुनबा अपनी बड़बोली ज़ुबान से हाथरस की घटना पर अपनी चूड़ियाँ तोड़ने तक को तैयार था, वो आज ऐसा मौन बैठा है जैसे पूरे कुनबे को सांप नहीं कोबरा सूंघ गया हो। ध्यान देने वाली बात है कि Lakhimpur खीरी इलाके में गुरुवार को उत्तर प्रदेश पुलिस ने दो नाबालिग दलित लड़कियों का रेप करने और उनकी बेरहमी से हत्या करने के आरोप में जुनैद, सोहेल, आरिफ, हाफिज, करीमुद्दीन और छोटू नाम के छह लोगों को गिरफ़्तार किया। मामले की जाँच कर रहे पुलिस अधिकारी ने बताया कि गिरफ्तारी के दौरान जब आरोपी जुनैद ने भागने की कोशिश की तो उसके पैर में गोली लग गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार घटना बुधवार की बताई जा रही है, जब सोहेल और जुनैद नाम के दो आरोपियों ने दो दलित नाबालिग लड़कियों को गन्ने के खेत में घसीटा और उनके साथ बेरहमी से कुकृत किया और उनके दुपट्टों से ही उनका गला घोंटकर उन्हें एक पेड़ पर लटका दिया। इस घटना में जब से आरोपियों के नाम बाहर आए हैं, जिनमें अधिकांश समुदाय विशेष के हैं, तब से नहीं लिबरल कुनबे की ओर से वो आक्रामक प्रतिक्रिया आई है, जो इसी Lakhimpur खीरी में पिछले वर्ष हुई घटना पर अजय मिश्र टेनी के पुत्र आशीष मिश्रा समेत पूरी भाजपा सरकार को निशाने पर ले रहे थे और हाथरस में हुई ऐसी ही जघन्य घटना पर अपनी चूड़ियाँ तोड़ने को तैयार थे। बात शुरू करें तो विपक्षी नेताओं में राहुल गांधी को ही देख लीजिए, जो हाथरस वाली घटना में स्वयं पहुँच गए। दरअसल कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपनी बहन प्रियंका समेत लगभग 200 कार्यकर्ताओं के लाव लश्कर के साथ हाथरस जाने के लिए निकल पड़े थे। वो भी तब जब पूरे देश में महामारी कानून लगा था और कहीं भी 20 से ज़्यादा लोगों को इकट्ठे होने की अनुमति नहीं थी। लेकिन राहुल गांधी एक बीस वर्षीय युवती के रेप और उसकी हत्या के बाद अपना राजनीतिक एजेंडा चलाने के लिए निकल पड़े थे। उस समय ट्वीटों की झमाझम बारिश हो रही थी, एक एक सेकंड की अपडेट जारी हो रही थी, पर इस बार माननीय ट्वीट ट्वीट खेल तो रहे हैं, पर जिस आक्रामकता के साथ वो हाथरस के दोषियों पर बोल रहे थे, इस बार उसका एक फ़ीसदी भी नहीं दिख रहा। कारण वाजिब है, उनकी वोट बैंक में खलल पड़ जाएगी, जो उत्तर प्रदेश में पहले से ही सुनने पर है, पर वह माइनस में जाने से बचना चाहते हैं। अगला नाम है राहुल गांधी की बहन प्रियंका गांधी वाड्रा का, जो चाहे हाथरस रहा हो या Lakhimpur मामला, दोनों समय में उनके ध्येय में अराजकता फैलाकर राजनीति करना था। Lakhimpur खीरी में किसानों पर हुई घटना को लेकर पीएम मोदी, उनके मंत्री मंत्री के बेटे सबको कटघरे में खड़ा करने वाली प्रियंका इस बार एक ट्वीट कर कर अपनी ओर से औपचारिकता पूर्ण कर रही थी। प्रियंका गांधी ने आरोपियों के बाहर आ चुके नाम लेने की भी जहमत नहीं उठाई। क्यों? क्योंकि सब जानते हैं यह उनके एजेंडे में फिट नहीं बैठ रहा था। अगला नाम है प्रशांत भूषण का, जिन्हें कोई संजीदा नहीं लेता है और सब दूध में आई मक्खी के समान उन्हें छिटक देते हैं, पर अपने अस्तित्व की लड़ाई में वो मोदी सरकार पर आरोप लगाते और बहुत कुछ कह जाते हैं। फिर वो हाथरस वाला मामला रहा हो या Lakhimpur खीरी में किसानों पर हुई घटना का, यह हमेशा चिंघाड़ते दिख जाते थे, पर इस बार उन दो नाबालिग बेटियों के साथ हुई दरिंदगी पर प्रशांत भूषण के मुँह से एक शब्द नहीं फूटा, न ही कोई बयान, न ही कोई ट्वीट। क्यों? वजह वही जो सबको पता है, क्योंकि वो आरोपी कुमार सिंह शर्मा नहीं है, इसलिए यहाँ चुप रहना तो बनता है। अगला नाम है योगेंद्र यादव का। इनके सभी तत्व प्रशांत भूषण से मेल खाते हैं। हाथरस मामले में यह पूछने वाले कि क्या जाति के प्रश्न को उठाना जातिवाद है, क्या न्याय की मांग करना राजनीति है, वही Lakhimpur खीरी में किसानों पर हुई घटना को लेकर झूठ परोसते गए, जिसके बाद Twitter ने उनके ट्वीट को भारत से हटा भी दिया था। यही योगेंद्र यादव दो नाबालिग बेटियों के साथ हुई दरिंदगी पर इस बार कुछ नहीं बोले, एक ट्वीट तक नहीं। इसका एक कारण यह भी हो सकता है कि आजकल राहुल गांधी के सानिध्य में जा चुके योगेंद्र यादव भारत जोड़ने निकले हैं। अगला नाम है मोहम्मद जुबैर का, जो स्वयं को फैक्ट चेकर कहता है। जुबैर ने Lakhimpur खीरी में किसानों पर हुई घटना पर कई ट्वीट किए थे, पर उसकी सच्चाई इतनी थी कि इस साल उसको इन सभी मामलों में कोर्ट में हाजिर होने को कहा गया था। झूठ के चक्कर में उसे जेल भी जाना पड़ा था, लेकिन इस बार उससे एक शब्द नहीं लिखा गया, क्योंकि इस बार जुबैर के लिए अब्बा नहीं मानेंगे वाली परिस्थिति थी। अगला नाम है उंगली विशेषज्ञ स्वरा भास्कर का। स्वरा इतनी आत्मविश्वासी थी कि हाथरस वाली घटना पर सीधे सीएम योगी का इस्तीफा मांग लिया था। इन्हीं मैडम ने Lakhimpur में किसानों पर हुई घटना पर उसे नरसंहार तक कह दिया था, पर दो नाबालिग बेटियों पर एक शब्द नहीं लिख पाई। अगला नाम है मोहम्मद जिशान अयूब का। हाथरस वाली घटना रही हो या फिर Lakhimpur में किसानों पर हुई घटना, अयूब ने हमेशा बोला पर इस बार नहीं बोला। सौ बात की एक बात यही है कि ऊपर से नीचे तक लगते अब तो हमाम में सब नंगे हैं। इन सभी की चुप्पी इसलिए ही है क्योंकि यह उनके एजेंडे में फिट नहीं बैठता और इसी कारण उनके मुंह में दही जम गया है।